ये कौन होते हैं? ये तो आज़ादी की लड़ाई भी नहीं लड़ी और इनके जो आइडियोलॉग हैं वीर सावरकर, उन्होंने तो अंग्रेजों के साथ उनकी फौज में जुड़ने की बात की, अंग्रेजों से उन्होंने गुहार लगाई। ये Savarkar vilification is equal to going after Hindutva, तो ये भी होता है।
देखिए, मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि 11 साल अंडमान की काल कोठरी में कोलू से के बैल के रूप में जुतकर और हंटर सहन करते करते बिना कुछ खाए पिए दिन रात जो सारी प्रकार की प्रताड़नाएं सहन कर रहे थे और सारी प्रकार की प्रताड़नाएं सहन करने के बाद भी वो क्या कह रहे थे? सागरा प्राण तळमळला। वो कह रहे थे ने मजसी ने परत मातृभूमिला, मेरी मातृभूमि में मुझे वापस ले जा। जिनके मुंह से केवल एक ही चीज निकलती थी, भारत माता की जय। मैं सवाल पूछना चाहता हूं, जो ये लोग बोलते हैं सावरकर के ऊपर, इन्होंने एक दिन भी कभी जेल के अंदर जाकर देखा है? कभी एक दिन भी उन्होंने जेल भोगी है? सावरकर को ये समझ नहीं सकते। सच बात तो ये है कि सावरकर जी का व्यक्तित्व इतना बड़ा था कि कई लोगों को डर लगता था कि अगर सावरकर जी का व्यक्तित्व लोगों के सामने आ जाए तो हम बौने हो जाएंगे, और इसलिए अपने बौने होने के चक्कर में सावरकर जी के ऊपर अन्याय इन लोगों ने किया। आज सारे सारे एविडेंस समाज के सामने, जितने सावरकर जी के ऊपर आरोप लगे वो सारे कैसे झूठे हैं, इसके अब डॉक्यूमेंट्री एविडेंस हमारे सामने है। फिर भी कुछ लोग सावरकर जी को गाली देने में, अ, अपने आप को धन्य मानते हैं। अरे उनको तो सावरकर जी पता ही नहीं है। सावरकर जी छोड़ दीजिए, उनको अगर बैठकर भारत के स्वतंत्रता के इतिहास के चार नायकों के किरदारों के बारे में पू-, पूछा तो उसका भी जवाब वो दे नहीं पाएंगे। तो इसलिए ऐसे लोगों के साथ मुझे तो ऐसा लगता है कि न उनके ऊपर किसी का विश्वास है, न कोई उनको बिलीव करता है।